Good morning dear students. Today we shall continue with the next topic of your first chapter, that is achievements of Qutubuddin Aibak. इससे पहले हमने दिल्ली सल्तनत के फाउंडेशन में सोर्सेज के विषय में पढ़ा था और साथ में हमने ये पढ़ा था कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण वंश हैं और दिल्ली सल्तनत में जो प्रथम वंश है मामलुक वंश, उसके कौन से महत्वपूर्ण शासक थे और उन शासकों में आज हम जो प्रथम शासक है कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। दिल्ली सल्तनत की स्थापना का श्रेय भारत में कुतुबुद्दीन ऐबक को ही जाता है और भारत में प्रथम इस्लामिक राज्य स्थापित करने का श्रेय भी उसे ही जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 से 1210 ईस्वी तक शासन किया और उसने बहुत छोटे से अंतराल में यानी चार वर्ष के शासनकाल में दिल्ली सल्तनत की नींव भारत में रखी थी। यद्यपि तत्कालीन भारत की राजनीतिक परिस्थिति दिल्ली सल्तनत की स्थापना के लिए उपयुक्त थी, फिर भी कुतुबुद्दीन ऐबक के समक्ष कई समस्याएं थी। सिंध और मुल्तान में नासिरुद्दीन कवाचा और गजनी में ताजुद्दीन यल्दोज के अतिरिक्त बंगाल, बिहार में अली मर्दान जो था उसने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा की थी। इसलिए आरंभ में कुतुबुद्दीन ऐबक का जो राज्य है दिल्ली, लाहौर तथा आसपास के क्षेत्रों तक ही सीमित रहा। लेकिन सही मायने में दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने अवश्य की, लेकिन वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश को ही जाना जाता है। अगर हम कुतुबुद्दीन ऐबक की आरंभिक जीवन की बात करें तो अपने माता-पिता से बिछड़ने के पश्चात काजी फखरुद्दीन ने उसे दास के रूप में खरीदा, शिक्षित किया। शिक्षित करने के पश्चात उसे बाद में एक व्यापारी को बेच दिया और इस तरह से अंततः मोहम्मद गौरी के पास कुतुबुद्दीन ऐबक पहुंचा। मोहम्मद गौरी ने उसकी योग्यता को देखते हुए उसे अमीर आखूर के पद पर नियुक्त किया। बाद में उसे भारत में जो जीते हुए प्रदेश थे उन प्रदेशों का सूबेदार नियुक्त किया गया था। 1206 ईस्वी में जब मोहम्मद गौरी की मृत्यु हुई थी तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्वयं को शासक घोषित किया और लाहौर से शासन प्रारंभ किया था। यद्यपि उसने सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं की थी, मलिक तथा सिपह सालार की उपाधि से ही उसने 1210 ईस्वी तक शासन किया। 1210 ईस्वी में लाहौर में चौगान खेलते हुए कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने भारत में इस्लामिक राज्य तो स्थापित कर लिया था, लेकिन उस समय बहुत मुश्किलें या कठिनाइयां उसके समक्ष खड़ी थी। इनमें जो अर्ली डिफ़िकल्टीज़ हैं, जिसे हम आरंभिक कठिनाइयां कहते हैं, उनका विवरण हम इस प्रकार करते हैं। सबसे पहले जो कठिनाई थी वो थी कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी घोषित ना होना, क्योंकि मोहम्मद गौरी ने दिल्ली और बंगाल बिहार में अलग-अलग जो वो यहाँ पर सेनापति नियुक्त किए थे। कुतुबुद्दीन ऐबक भी उनमें से एक था। जब मोहम्मद गौरी की मृत्यु हुई तो उस समय कुतुबुद्दीन ऐबक को शासक या उत्तराधिकारी उसने घोषित नहीं किया था, इसलिए जो अन्य सेनापति थे वो भी कुतुबुद्दीन ऐबक की तरह शासक बनने की इच्छा रखते थे, चाहे बंगाल में बख्तियारुद्दीन खिलजी हो या ताजुद्दीन यल्दोज हो, नासिरुद्दीन कुबाचा हो, इन सब की इच्छाएं भी यह थी कि वह भी कुतुबुद्दीन ऐबक की तरह भारत का शासक बने। ये एक बहुत बड़ी चुनौती कुतुबुद्दीन ऐबक के समक्ष थी। दूसरा जो महत्वपूर्ण तथ्य इतिहास में वर्णित है और आपने पढ़ा है कि कुतुबुद्दीन ऐबक दास था, जो वंश उसने स्थापित किया उसे मामलूक वंश भी कहा गया। चूंकि इस्लामिक कानून के अनुसार दास शासक नहीं बन सकता था, यह एक सबसे बड़ी चुनौती कुतुबुद्दीन ऐबक के समक्ष थी कि इस इस्लामिक जो कानून है, इस्लामिक जो नियम है, उस नियम के विरुद्ध कैसे अपनी शासन व्यवस्था को, कैसे अपने शासन को वैध घोषित किया जाए, यह भी एक बहुत बड़ी समस्या उसके समक्ष। इसके साथ साथ जो तुर्क अमीर थे, सामंत थे, वो कुतुबुद्दीन ऐबक को शासक स्वीकार करने से परहेज करते थे, क्योंकि वह एक दास के रूप में जन्मा था, अर्थात उसने दास रहते हुए शासक का पद प्राप्त किया था। नेक्स्ट है ताजुद्दीन यल्दोज की समस्या। ताजुद्दीन यल्दोज ने गजनी पर आक्रमण करके अपनी स्वतंत्रता की घोषणा की थी और उसने गजनी तथा आसपास के क्षेत्रों को विजित करके सिंध और मुल्तान पर भी आक्रमण करने की योजना बनाई थी और यह कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए बहुत बड़ी समस्या इसलिए थी क्योंकि उसकी आकांक्षाएं बढ़ती जा रही थी और वो भारत पर भी आक्रमण करने की मंशा रखता था। इसलिए कुतुबुद्दीन ऐबक ताजुद्दीन यल्दोज की समस्या को कैसे डील करें, कैसे उसका सामना करें, यह एक बहुत बड़ा प्रश्न उस समय था ताकि भारत में स्थापित इस्लामिक राज्य को सुरक्षित रखा जा सके। नेक्स्ट है नासिरुद्दीन कवाचा, जो कि सिंध तथा मुल्तान का सूबेदार था। वह भी यल्दोज की तरह भारत विजय की मंशा रखता था और उसने सिंध तथा मुल्तान के आसपास के क्षेत्रों को विजित किया था। इतना ही नहीं, उसने भारत में अपने राज्य स्थापित करने की मंशा को वैध घोषित किया था, अर्थात वह वैधानिक उत्तर उत्तराधिकारी स्वयं को मानता था। यह भी एक चुनौती थी कुतुबुद्दीन ऐबक के समक्ष कि नासरुद्दीन कवाचा के आक्रमणों का कैसे सामना किया जाए, अर्थात सिंध और मुल्तान में कैसे शांति स्थापित की जाए और भारतीय राज्य को कैसे सुरक्षित रखा जाए। नेक्स्ट है बंगाल तथा बिहार में अली मर्दान द्वारा स्वतंत्रता घोषित करना। जब तक बख्तियारुद्दीन खिलजी बंगाल और बिहार का सूबेदार था, बंगाल और बिहार जो है वो दिल्ली सल्तनत के अधीन रहा और दिल्ली सल्तनत की सुपरमेसी को स्वीकार करता था, लेकिन जब अली मर्दान बंगाल और बिहार का शासक बना तो उसके पश्चात यहाँ पर विशेष रूप से हम ये कह सकते हैं कि उसने स्वयं की स्वतंत्रता घोषित की। बंगाल और बिहार के जो प्रांत है वहाँ से जो निरंतर टैक्स आता था, नजरान आता था, उसे देना बंद कर दिया और सामंतों ने वहाँ पर विद्रोह करने प्रारंभ किए थे। इसलिए यह एक बहुत बड़ी चुनौती थी कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए कि बंगाल और बिहार पर कैसे नियंत्रण स्थापित किया जाए और उन प्रांतों को कैसे दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत लाया जाए। नेक्स्ट, जो ख्वारिज्म शासक था अलाउद्दीन महमूद, वह भी भारत पर आक्रमण करने की योजना बना रहा था और यह सबसे बड़ी चुनौती कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए थी, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक के पास ना तो संसाधन थे, ना ही प्रशिक्षित सेना थी और ना ही वह भी विदेशी आक्रमणों का सामना करने के जो वो स्थिति में नहीं था। इसलिए इस चुनौती से कैसे निपटा जाए, यह समस्या भी कुतुबुद्दीन ऐबक के समक्ष खड़ी थी। इसके अतिरिक्त जो इस्लामिक राज्य स्थापित हुआ था, चूँकि महमूद गजनी ने सत्रह आक्रमण किए थे, मोहम्मद गौरी ने भी यहाँ पर निरंतर चार पांच आक्रमण किए थे और भारत के अधिकांश भागों में अभी भी अव्यवस्था थी और कुशासन था, लॉलेसनेस या अनार्की जिसको आप कहते हैं वो स्थापित था। इसलिए किस प्रकार प्रशासन को दुरुस्त किया जाए, प्रशासन को कैसे दक्ष किया जाए, कानून व्यवस्था को कैसे स्थापित किया जाए, यह भी अलाउद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक के समक्ष जो है वो महत्वपूर्ण चुनौती थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं अचीवमेंट्स की। कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या महत्वपूर्ण जो उपलब्धियां प्राप्त की थी चार वर्ष के अंतराल के अंतर्गत। सबसे पहले conquest of Ghazni and its loss. Ghazni में मैंने आपको कहा कि ताजुद्दीन यल्दोज ने स्वयं को स्वतंत्र घोषित किया था और उस पर आक्रमण करने के उद्देश्य से कुतुबुद्दीन ऐबक ने सेना का स्वयं नेतृत्व किया। 1206-7 में उसने गजनी पर आक्रमण किया। आक्रमण करने के पश्चात निरंतर वहां पर 40 दिनों तक अपनी सत्ता स्थापित करने में सफल भी रहा, लेकिन जैसे ही कुतुबुद्दीन ऐबक वहां से वापस लाहौर की तरफ कूच किया, उसके पश्चात ताजुद्दीन यल्दोज ने गजनी को पुनः रिकैप्चर कर लिया था, पुनः जो अपने अधीन कर लिया था। नेक्स्ट है मैट्रिमोनियल रिलेशंस। कुतुबुद्दीन ऐबक ने वैवाहिक संबंध स्थापित करके भी राज्य में शांति और सुरक्षा स्थापित करने का प्रयास किया था। उसने तुर्क सामंतों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करने का प्रयास किया। उसने जो ताजुद्दीन यल्दोज की बेटी थी उसके साथ विवाह किया, अपनी बहन का विवाह नासिरुद्दीन कवाचा से करवाया और अपनी बेटी का विवाह जो है वो इल्तुतमिश से करवाया था, जो कि उस समय तुर्क चहलगानी का जो है वो प्रमुख था, उससे जो है अपनी बेटी का विवाह करवाया। अर्थात इन मैट्रिमोनियल रिलेशंस से उसने राज्य में शांति स्थापित करने का प्रयास किया और राज्य में जो है सुरक्षा प्रदान करने का प्रयास किया था। नेक्स्ट है फ्री फ्रॉम बॉन्डेज, दास्ता से मुक्ति। ग्यासुद्दीन मोहम्मद जो था वो मोहम्मद गौरी का उत्तराधिकारी था गौर साम्राज्य में। वह कुतुबुद्दीन ऐबक के शासन व्यवस्था से, साम्राज्य विस्तार से अत्यंत प्रसन्न था, इसलिए उसने उसे गौर बुला करके दास्ता से मुक्त करके उसे सुल्तान की उपाधि प्रदान की थी और साथ में उसे छत्र तथा दंड भी प्रदान किया था। अर्थात वह एक प्रकार का महत्वपूर्ण कदम कुतुबुद्दीन ऐबक के पक्ष में था, क्योंकि उसके पश्चात कुतुबुद्दीन ऐबक अपना राज्य जो है वैधानिक रूप से स्थापित करने में सफल हुआ था, जो कि एक दास्ता का कलंक उसके माथे पर था, वह कलंक सदा के लिए मिट गया था। नेक्स्ट है सब्जुगेशन ऑफ बंगाल। मैंने आपको पहले भी कहा कि जब तक बंगाल में बख्तियारुद्दीन खिलजी था उस समय तक बंगाल और बिहार में शांति थी और दिल्ली सल्तनत के नियंत्रण में रहा, लेकिन जब अली मर्दान वहां का सूबेदार बना तो उसने अपनी स्वतंत्रता घोषित की। अपनी स्वतंत्रता घोषित करने के पश्चात उसने यहाँ पर जो है वो विशेष रूप से आक्रमण करने प्रारंभ किए और आसपास के क्षेत्रों में लूटपाट करने प्रारंभ की, अपने राज्य का विस्तार करना प्रारंभ किया, जिससे कि दिल्ली सल्तनत के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक के लिए खतरा उत्पन्न हो गया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहाँ पर जो वो विशाल सेना सहित आक्रमण किया था। 40 दिनों तक जो है वो गद्दी पर उससे उसे हटाने में सफल रहा था, लेकिन बाद में अली मर्दान ने समझौता कर लिया कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ और उसे गद्दी वापस दी गई 40 दिनों के पश्चात, और उसने दिल्ली सल्तनत को निरंतर नजराना तथा कर देना स्वीकार किया था। नेक्स्ट है suppression of the Hindu chiefs. जो गंगा के दोआब में हिंदू प्रमुख थे और जो कि अधिकांश टैक्स राज्य को देते थे, कुतुबुद्दीन ऐबक और महमूद गौरी के समय जब यहाँ पर आक्रमण हुए थे तो वह हिंदू चीफ लगभग स्वतंत्र हो चुके थे और वो किसी के नियंत्रण में नहीं थे, क्योंकि भारत में तब कानून व्यवस्था जो है वो अत्यंत निम्न स्तर पर थी। उन्होंने अपनी स्वतंत्रता घोषित की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने उन्हें सप्रेस करने के लिए सेना का प्रयोग किया और उन्हें फिक्स्ड जो टैक्सेस हैं वह देने के लिए बाध्य किया, वार्षिक नजराना देने के लिए बाध्य किया और कई हिंदू मंदिरों को जो है वो नष्ट करके सख्त संदेश जो है वो हिंदुओं को दिया कि इस्लामिक राज्य की तरह जो है वो यहाँ पर शासन स्थापित होगा और उन्हें इसे स्वीकार करना ही होगा। इस प्रकार जो गंगा के द्वाप में और बंगाल बिहार के आसपास के क्षेत्रों में जो हिंदू जो चीफ थे, प्रमुख थे, उनको दबाया गया था। नेक्स्ट है एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स। यद्यपि कुतुबुद्दीन का कार्यकाल बहुत छोटा कार्यकाल था, चार वर्ष के अंतर वह जो आरंभिक कठिनाइयाँ थी उनसे ही जूझता रहा, लेकिन फिर भी उसने निष्पक्ष न्याय देने का प्रयास किया था। उसकी उदारता के कारण ही उसे लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है। वह यहाँ पर इस्लामिक पद्धति पर प्रशासन स्थापित करने में अवश्य स्थापित हुआ था, लेकिन वो आरंभिक जो वो चरण था अभी पूरी तरह से जो है वो प्रशासनिक यहाँ पर स्थापित, प्रशासनिक जो संस्थाएं वो स्थापित नहीं की जा चुकी थी। नेक्स्ट है patronage to art and literature. यद्यपि चार वर्ष के अंतराल में अपना समय युद्धों और कठिनाइयों को सॉल्व करने में ही लगा रहा, लेकिन फिर भी उसने जो है कुआत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में जो है वो ग्यारह सौ इक्यानवे में स्थापित की। अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण करवाया और कुतुब मीनार का जो कार्य है मेहरौली परिसर में उसे प्रारंभ करवाया था। यद्यपि इसे इल्तुतमिश ने पूरा किया करवाया था, लेकिन इसे प्रारंभ करने का जो श्रेय है वो कुतुबुद्दीन ऐबक को ही जाता है। इसके साथ साथ उसने जो विद्वान हैं, इतिहासकार तत्कालीन समय के थे, हसन निज़ामी और फ़खरुद्दीन, उनको संरक्षण राज्य की ओर से प्रदान किया था। ये महत्वपूर्ण जो उपलब्धियां हैं कुतुबुद्दीन ऐबक की थी। अंत में हम ये कह सकते हैं कंक्लूजन के तौर पर कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने आरंभिक इस्लामिक राज्य स्थापित करने में सफलता अवश्य प्राप्त की थी। उसने 1206 से 1210 ईस्वी तक जो है वो दिल्ली, दिल्ली के आसपास के क्षेत्र, बंगाल, बिहार और आप ये कहिए कि सिंध और मुल्तान तक के जो क्षेत्र को हैं उन्हें अपने नियंत्रण में लेने में सफलता प्राप्त की थी। यद्यपि वह पूरी तरह से कानून व्यवस्था, पूरी तरह से प्रशासनिक व्यवस्था को स्थापित नहीं कर पाया था, लेकिन आरंभिक जो कदम है राज्य को स्थापित करने के, उन्हें स्थापित करने में, उन्हें उठाने में कुतुबुद्दीन ऐबक सफल रहा था। So this is all about this topic. Now the assignments for the day. आज आपने क्या करना है कि why Qutubuddin Aibak was regarded as the founder of Delhi Sultanate in India. Bharat में दिल्ली सल्तनत के संस्थापक के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक क्यों जाने जाते हैं? आपने संक्षिप्त में यानी लगभग 200 शब्दों में इसका आंसर जो वो देना है। So have a good time, have a nice day, thank you.